जय श्री राम। कैसे हैं आप? ईश्वर से यही कामना आप हमेशा खुश रहें, तंदुरुस्त रहें और बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे। आप और आपका परिवार हमेशा खुश रहे, तंदुरुस्त रहे, यही मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। आइए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएँ। वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं कि कर्ज़ा बहुत ज़्यादा हो गया है कि मैम कर्ज़ा मुक्ति के लिए कुछ बताइए। देखिए, कर्ज़ा हमारे को ग्रहों की वजह से भी हमारे ऊपर कर्ज़ा चढ़ता है। आज हम जो बात करेंगे, कुछ ऐसे नंबर होते हैं, कुछ ऐसे मंत्र होते हैं, लगातार अगर हम उनका उच्चारण करते रहते हैं या हम उनकी हम चैंटिंग करते रहते हैं तो वो कोई ना कोई रास्ते दिखाने शुरू कर देता है। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि आप लगातार कर्ज़े के अंदर हैं, लगातार बोलना बंद कर दीजिए, क्योंकि जो आप फ्रिक्वेंसी डेवलप कर रहे हैं वही फ्रिक्वेंसी जो है आपकी यूनिवर्स के अंदर जारी है और वो ही अट्रैक्ट आप करते चले जा रहे हैं। हम यूनिवर्स जो है अखंड जिसे कहते हैं, जो भी आपकी इच्छा है वो सारी इच्छा पूरी करने के लिए तैयार बैठा है, लेकिन आप जो भी आप अट्रैक्शन, जो भी आप एनर्जी ऊपर भेजेंगे वही एनर्जी आप अट्रैक्ट करेंगे, वही आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएगा। तो आप क्या चाहते हैं? आप चाहते हैं ना धन चाहते हैं, लव चाहते हैं और अपने जीवन के अंदर खुशियाँ चाहते हैं, तो उनके बारे में ही सोचना है आपने। आज जो मैं आपको एक नंबर देने के लिए आई हूँ, उस नंबर की आपने चैंटिंग भी करनी है, उसको लिखना भी है। कैसे लिखना है ये भी मैं आपको बताऊंगी, उसकी चैंटिंग कैसे करनी है ये भी मैं आपको बताऊंगी, किस कलर से लिखना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। लेकिन कोई भी मंत्र, कोई भी नंबर हमारी ज़िंदगी के अंदर तब प्रभाव डालता है, तब वो हमारी जीवन का एक हिस्सा बनता है जब हम पॉजिटिव रहते हैं। अगर हम पॉजिटिव नहीं हैं तो वो नंबर, वो मंत्र कोई काम नहीं करेगा। कि अगर आप दुखी मन से कि अगर मैम ने बोल दिया है चलो लिख लेते हैं, या ये मंत्र बोला है चलो कर लेते हैं, लेकिन दिमाग कहीं और है, दिमाग नेगेटिविटी की वजह की तरफ है कि पता नहीं होगा काम या नहीं होगा, तो 101% नहीं होगा। जितने ज़्यादा आप पॉजिटिव रहेंगे, उसके बारे में पॉजिटिव विचार भेजेंगे यूनिवर्स के अंदर, वो ही क्रिएट करेंगे, वही आपके जीवन का हिस्सा बनेगा। क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन है। ज़िंदगी में अगर आप प्यार पाना चाहते हैं तो प्यार देना शुरू कर दीजिए, एप्रिसिएशन चाहते हैं तो एप्रिसिएशन देना शुरू कर दीजिए, ग्रेटिट्यूड चाहते हैं तो ग्रेटिट्यूड, शुक्राना करना शुरू कर दीजिए। तो ये नंबर, ये मंत्र तभी काम करेंगे। अब जो नंबर मैं आपको बता रही हूँ, इस नंबर को आपने अपने लेफ़्ट हैंड के ऊपर लिखना है और जिस समय आप लिख रहे हैं उस समय आपने 11 टाइम, 21 टाइम आपने ये बोलना भी है।
वो नंबर जो है, नंबर नोट कर लीजिए, three double seven six nine double five eight. दोबारा से मैं रिपीट कर रही हूँ, three double seven six nine double five eight. ये नंबर जब आप लिख रहे हैं उस समय आपने अपने मन के अंदर आपने पूरी गुड फीलिंग के साथ में, अब फीलिंग कैसे पता चलेगी आपको कि आप खुश हैं या दुखी हैं, तो उस पीरियड के अंदर आपका पूरा ध्यान, अपना पूरा दिमाग जो है अपने हार्ट चक्रा के ऊपर रखना है। अपने हार्ट के ऊपर, दिल के ऊपर रखें, रखने के बाद में आपने इस नंबर को लिखना है और फील करना है कि आपके पास में पैसे आ रहे हैं। वैसा ही आपने विजुलाइजेशन भी करना है, वैसा ही करना है, क्योंकि जो फीलिंग आप लेकर के आएंगे, जो चीज़ आप अपने अंदर लेकर के आएंगे, वही सब चीज़ें आप अट्रैक्ट करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए और बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे। आप और आपका परिवार हमेशा खुश रहे, तंदुरुस्त रहे, यही मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। जय श्री राम।